हेलो दोस्तों, उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। इस वीडियो सेक्शन में हम देखेंगे MVC को codeigniter के साथ किस तरह काम करता है। MVC का जो आर्किटेक्चर है, मॉडल व्यू कंट्रोलर, वो codeigniter के साथ किस तरह काम करता है। तो एक पिक्चर ही मेरे पास वक्त मौजूद है codeigniter फ्लो चार्ट की। अभी मैं इसके बाद MVC पे आऊँगा, पहले codeigniter के फ्लो चार्ट को देखते हैं। आ, होता क्या है कि सबसे पहले index.php जो इस वक्त यहाँ मेंशन हो रहा है, ये चीज़, ये वो चीज़ है जो कि हम वेबसाइट को एक्सेस कर रहे हैं। ये ये हमारा जो पेज है, ये हम एक यूआरएल यहाँ पे हम जब एंटर करता हूँ तो वो उसको ये चीज़ मेंशन कर रही है index.php। जब मैं एंटर करता हूँ तो सबसे पहले मेरी रिक्वेस्ट जाती है राउटिंग के पास, जो कि codeigniter का अपना एक आर्किटेक्चर है। वो उसे चेक करता है कि आया कि एक कैश में मौजूद तो नहीं, जो बात अभी हमने जब हम डायरेक्टरी स्ट्रक्चर को समझ रहे थे और वहाँ पे एक कैश का फोल्डर था, तो सबसे पहले वो उसे कैश में चेक करता है कि वाकई ये पेज पहले से जनरेट हुआ हुआ है। अगर जनरेट हुआ हुआ है और कैश में मौजूद है तो वहाँ से उसको लेता है और वापस ब्राउज़र पे सेंड कर देता है उसका रिज़ल्ट। अच्छा, लेकिन अगर वो कैश में मौजूद नहीं होता तो सबसे पहले वो सिक्योरिटी चेक करता है, जो कि मैंने बिल्कुल इंट्रोडक्टरी वीडियो में भी इसकी बात हुई थी कि codeigniter सिक्योरिटी के हवाले से भी एक अपना अच्छा बैकग्राउंड रखता है और codeigniter के हवाले से जाना भी जाता है। तो सिक्योरिटी में रिस्क वो चेक करता है इससे पहले कि उसको भेजे और एग्जीक्यूट हो, बजाय कि एप्लीकेशन क्रैक कर जाए और उसमें कोई बग आ जाए, तो सिक्योरिटी पहले ही इसमें चेक कर ली जाती है। जब वो सिक्योरिटी के तमाम पैरामीटर्स जो भी इस बॉक्स में मौजूद होते हैं सिक्योरिटी की लाइन में, उनको पार करने के बाद वो हमारे जो एप्लीकेशन का फोल्डर है वहाँ तक वो पहुँचता है और उसके कंट्रोलर तक, और उसके बाद जो उसके अंदर सारे जो भी फोल्डर के नाम थे, model, libraries, helper, plugin, scripts, anything else जो भी आपके एप्लीकेशन में वो वहाँ पे आता है जाता है। आप देखेंगे छोटे छोटे एरोज आपको नज़र आ रहे हैं कि इनसे डेटा जा रहा है आ रहा है। मॉडल की मैंने बात करी थी कि इसमें हम डेटाबेस इंटरेक्शन अपना क्यूरी रखेंगे, तो अगर कोई क्यूरी है वो यहाँ से आके मॉडल में जाएगी, मॉडल उसे डेटाबेस से लेगा, रिजल्ट लेगा और फिर उसको पास करेगा। तो जब ये सारा यहाँ से फंक्शन परफॉर्म हो जाएगा, वो उसका एक व्यू बनाएगा जो कि MVCV का है और उसको कैश भी करेगा साथ। कैश करने के बाद फिर उस कैश में से ब्राउज़र को डिस्प्ले कर देगा। तो ये एक पूरा codeigniter का फ्लो चार्ट है। अब हम बात करते हैं MVC की कि एक्चुअली MVC क्या करता है। तो ये बात हमने पहले भी डिस्कस करी थी, लेकिन पिक्चर से ज़रा ये बात और ज़्यादा आसानी से समझ आ जाएगी, क्योंकि picture is a worth of a thousand word.
यूज़र यानी कि यूज़र से मुराद यहाँ पे वही ब्राउज़र है हमारा। जब कोई भी ब्राउज़र कोई रिक्वेस्ट सेंड करता है तो वो कंट्रोलर पे जाती है, मैनिपुलेट होती है, मैनिपुलेट यानी एग्जीक्यूट होती है, मॉडल के पास जाती है और व्यू के पास, और ब्राउज़र पे वापस उसका रिजल्ट आ जाता है। तो ये तो एक बिल्कुल फुल फ्लेज और हाई डेफिनेशन पिक्चर है MVC की। लेकिन बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि हमारे पास मॉडल में कुछ ऐसा नहीं है कि कुछ एग्जीक्यूट कराने के लिए, तो बाज़ औक़ात ऐसा भी होता है कंट्रोलर से मामला सीधा व्यू पे चला जाता है और वहाँ से यूज़र के पास आ जाता है। तो ये चीज़ इसमें आ, वो नहीं है, ऑप्शन इसमें कोई चीज़ रिस्ट्रिक्शन नहीं है। अगर आप फॉलो करेंगे तो अच्छी बात है, लेकिन अगर आप फॉलो नहीं करते तो आपके पास कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। आप, मैंने जिस तरह अभी पहले प्रोग्राम में हमने डायरेक्ट कंट्रोलर में चीज़ प्रिंट करा दी थी तो कोई एरर जनरेट नहीं हुआ था, सिंपल आउटपुट जनरेट हो गया था। तो इस हवाले से MVC एक आ, कि ये भी एक क्वालिटी आती है कि आपको रिस्ट्रिक्ट नहीं करता कि आपने लाजमी अब अगर आप इस प्रोसीजर को फॉलो कर रहे हैं तो आप इससे ज़रा सा भी दाएं बाएं नहीं हो सकते, आप इसको अपनी मर्ज़ी से मॉडिफाई भी कर सकते हैं। तो ये एक छोटा, ये इस बात पे ज़रूरत मुझे महसूस हुई कि आपको थोड़ा सा इसका फ्लो चार्ट और डेवलपमेंट प्रोसीजर बता दिया जाए। Stay tune for the next video, उसमें फिर हम एक काम करेंगे, थोड़ा सा एडवांस काम आपको करके दिखाएंगे इसमें। Thank you.